हेलो एवरीवन तो चलिए एकदम झटपट वाला सुबह का नाश्ता बनाते हैं। कुछ नया नहीं है, लेकिन मेरे स्टाइल का बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो आज मैं लेके आई हूँ इडली और मेरी आलू मटर की सब्ज़ी। आप हमेशा इडली सांभर तो खाते हो, लेकिन आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ इडली के साथ मेरी आलू मटर की सब्ज़ी, जो बहुत ही ज़्यादा मतलब इजी है और टेस्टी और हेल्दी भी है। तो चलिए कुछ नया ट्राई करना चाहिए ना हमेशा। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले हमारा मेन चीज़ है जो हमारा इडली का जो है, मैं यहाँ पे बैटर तैयार कर लेती हूँ। इंस्टेंट बनाना नहीं हमें, पहले मैं बत, इसके जो चावल का इडली होता है ना, उसको पहले ही हमें बना के रखना होता है, क्योंकि उसे चार पाँच घंटे तक रेस्ट करने जाते हैं, तभी जाके इडली सॉफ्ट बनता है। तो यहाँ पे हमने चावल को भिगो के रात भर रख दिया था दाल के साथ। अब इसका पेस्ट बनाएँगे। पेस्ट एकदम फाइनली पूरा एकदम पेस्ट करके उसमें हम नमक डाल देते हैं। उसके बाद उसे अच्छे से मिक्स करके तीन चार घंटे तक हम इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अब ये हमारा इडली का फिर बन जाएगा। पहले मैंने इसे रखा था। अब इसको हम यहाँ पे चलते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए, जो मेरी आलू मटर की सब्ज़ी। मटर और आलू को मैंने पहले ही कुकर में चढ़ा दिया था। अब लेते हैं कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और जीरा डाल देते हैं और थोड़ा सा एक सूखी लाल मिर्च और यहाँ पे मैंने डाला तेज़पत्ता। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ कटे हुए प्याज। बस ज़्यादा मसाले मैंने यहाँ पे यूज़ नहीं किया, कम से कम तेल मसाले में बना रही हूँ मैं। थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देते हैं। अब मसाले को भून लेते हैं जब तक उसका कच्चापन निकल जाता है, अच्छे से मसाला भुन जाता है। अब बारी है सूखे मसाले की। सूखे मसाले में सिंपल वही हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक, थोड़ा सा जीरा जीरा, धनिया वगैरह जो भी है, जितने सारे सूखे मसाले अवेलेबल हैं उनको डाल देते हैं और कुछ देर तक सूखे मसाले के साथ इसको फ्राई अच्छे से भून लेते हैं। अब इसमें डालेंगे पानी। पानी डालने के बाद हमें क्या करना है, कुछ देर तक वेट करना जब तक ये तेल और पानी का जो अलग होना जाए, सूख जाता है जब तक। अब देखिए मसाला भी एकदम परफेक्टली बन चुका है। अब बारी है हमें से जो आलू और मटर को हमने उबाल के रखा था। आलू मटर जब मैंने उबाला था ना तो उसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक मैंने डाल दिया था, ताकि नमक से उसका जो फ्लेवर पे उबलने के टाइम पे नमक अच्छे से मिक्स हो जाए, इसलिए मैंने यह मसाले में कम नमक डाला। अब उसमें हल्दी डाल दिया ताकि वो कलर भी अच्छे से मिक्स हो जाए, तो ताकि सफ़ेद सफ़ेद ना दिखे, क्योंकि इसमें डालेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा, उबल उबल के टाइम में डालेंगे तो अच्छे से मेकअप हो जाता है। अब इसमें डालने के बाद मैंने पानी डाल दिया जितना चाहिए उस हिसाब से पानी डाल दिया। अब इसको मैं थोड़ा सा कुचल दूँगी ताकि ग्रेवी थोड़ा सा थिक हो जाए, इसलिए आलू को थोड़ा सा मैं कुचल दूँगी और ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया मैंने और कसूरी मेथी या धनिया जो भी अवेलेबल है वो डाल सकते हैं आप। मेरे पास धनिया अवेलेबल नहीं था अभी तो मैंने इसे स्किप कर लिया। अब ये हमारी आलू मटर की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है एकदम फटाफट। इस आलू मटर की सब्ज़ी को ना आप चाहे तो पूरी के साथ भी खा सकते हैं, पराठे के साथ भी खा सकते हैं। अब चलिए हमारे इडली तैयार कर लेते हैं, क्योंकि चार पाँच घंटे पहले ही मैंने बैटर तैयार कर रखा था। अब चलिए इडली मेकर को हमने पानी चढ़ा दिया। पानी गर्म होते होते यहाँ पे तेल वेल डाल के हम इसको, क्योंकि तेल डालना ज़रूरी है ताकि अच्छे से उठने, जब हम इसे निकालें तो थोड़ा थोड़ा तेल देना पड़ता है ताकि ईजीली हो जाए।
अब मेकर में हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके हमारा जो बैटर था बना रखा था उसमें हम डाल देंगे और पूरा बैटर चारों ओर देखिए उसमें हम जब पानी गर्म हो जाए उसके बाद हमारा जो इडली मेकर है उसमें एक एक करके उसमें चढ़ा देंगे ये। और बस 10 मिनट के अंदर अंदर आपका इडली बनके एकदम तैयार हो जाएगा। बीच में आपको थोड़ा सा चेक करना होगा, कोई भी आप ले सकते हैं फॉक वगैरह लेके उसको थोड़ा सा नाइफ़ फॉक के मदद से उसको थोड़ा सा बीच बीच में चेक करना होगा। अगर देख सकते हैं उसमें नाइफ़ में या फॉक में अगर चिपक रहा है तो समझिए इडली अभी बना नहीं है। अगर नहीं चिपक रहा है, एकदम साफली निकल रहा है तो इडली हमारा एकदम परफेक्टली बन चुका है। अभी देखिए इडली मेरा बना नहीं है तो इसलिए चिपक रहा है। अब इसे ढक्कन लगाए कुछ देर तक और छोड़ देंगे और फिर देखते हैं चेक करके कि इडली हमारा अच्छे से बना है या नहीं। अब देखिए फोक लगा रही हूँ और ये अभी निकल रहा है एकदम स्मूथली, इसमें कुछ चिपक नहीं रहा है, अभी कच्चा नहीं है। अब हमारा इडली बनके तैयार हो चुका है। अब चलिए इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। और देखिए मेरा आलू मटर की सब्ज़ी और इडली बनके तैयार हो चुका है। एकदम फटाफट बनने वाली recipe है। सुबह के नाश्ते में हो आप आराम से अपने घर वालों को खिलाइए, बच्चों को खिलाइए। बहुत हेल्दी है क्योंकि कम से कम कम तेल मसाले मैंने बनाया है। बड़े बड़े बुज़ुर्गों को भी आप खिला सकते हैं। आपको मेरी recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मैं मिलती हूँ एक और recipe के साथ। Thanks for watching my video. Like share and subscribe my channel.